इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे कि evaluation metrics होते क्या हैं और किस तरीके से हमें evaluation metrics जो हैं वो हेल्प आउट करते हैं to understand the theory behind model accuracy या मॉडल का बेस्ट फिट होना, अंडर फिट होना या ओवर फिट होना, हम कैसे इनसे अंदाज़ा लगा सकते हैं। मैं स्क्रीन पे आपको लेके आता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास evaluation metrics जो है इनको समझना बहुत ज़रूरी है। कैसे? जब आप रिग्रेशन की प्रॉब्लम करते हैं तो आपके पास रिग्रेशन की प्रॉब्लम के अंदर कुछ इस तरीके से डेटा होता है। आप एक्स और वाई के ऊपर डेटा ड्रॉ करते हैं, आपके पास इस किस्म के लीनियर जो ट्रेंड है वो नज़र आ जाता है और आपके पास एक बेस्ट फिट लाइन होती है जो इन पॉइंट्स का आपस में रिलेशनशिप आपको बता रही होती है। और हम क्या करते हैं, ये लाइन से सारे के सारे पॉइंट्स कितने खुश हैं इन चीज़ों को मेजर करते हैं। और जब हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, हमारे पास दो क्लासेस हैं, यानी कि ब्लू वाली एंड रेड वाले पॉइंट्स। हम अगर ब्लू और रेड को सेपरेट करते हैं फिर भी हमारे पास कुछ पॉइंट्स ऐसे होते हैं जो ब्लू में चले जाते हैं और कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं जो रेड में चले जाते हैं। यानी कि अगर यहाँ पे आप देखें तो हमारे पास ब्लू वाले पॉइंट्स के अंदर रेड वाले पॉइंट्स भी मौजूद हैं और रेड वाले पॉइंट्स यानी कि क्लास के अंदर हमारे पास ब्लू वाले पॉइंट्स भी मौजूद हैं। सो सिंपली होता क्या है कि ये कितने पॉइंट्स हैं और इनकी कितनी प्रोपोर्शन है, इस चीज़ को मेजर करने के लिए हमारे पास कुछ पैमाने होते हैं। सेम here, यहाँ पे लीनियर रिग्रेशन को जब हम देखते हैं या किसी भी रिग्रेशन की प्रॉब्लम को देखते हैं, हमारी एक्चुअल ऑब्जर्वेशन प्रिडिक्टेड से कितना दूर है, इस फ़र्क को जानने के लिए हम एक पैमाना यूज़ करते हैं जिसको वैल्यूएशन मैट्रिक बोला जाता है। अब वो कितनी किस्म के हैं और कैसे यूज़ होते हैं इस पर हम बात करते हैं, लेकिन उससे भी पहले हमारे पास तीन किस्म की प्रॉब्लम्स बेसिकली पाई जाती हैं। पहली होती है रिग्रेशन की प्रॉब्लम्स, सेकंड होती है classification, third one is called clustering, जो हम अनसुपरवाइज लर्निंग के अंदर इंशाल्लाह आने वाले दिनों के अंदर देखने वाले हैं। इन तीनों में जब आपको फ़र्क पता हो, यानी कि क्लासिफिकेशन क्या है, क्लासिफिकेशन है कि दो या दो से ज़्यादा कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को प्रिडिक्ट करना या क्लासेस के अंदर चीज़ों को डिवाइड कर देना, ठीक है। क्लस्टरिंग क्या होगी, ऑन the other side आप अनसुपरवाइज लर्निंग में जाएंगे और डेटा पॉइंट्स अपने जैसे पॉइंट्स की बेस पे क्लस्टर हो जाएगा, यानी कि अपने जैसे पॉइंट्स जहाँ जहाँ पे होंगे वहाँ पे क्लस्टर हो जाएगा डेटा। अब इनके भी मैट्रिक्स हैं, क्लस्टरिंग के भी मैट्रिक्स हैं, सिर्फ रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन के नहीं हैं, हमारे पास क्लस्टरिंग के भी जो मैट्रिक्स हैं वो मौजूद होते हैं। लेकिन ज़ाहिर बात है जब हम क्लस्टरिंग के एल्गोरिथम पढ़ेंगे तब हम इन मैट्रिक्स को बारी बारी अच्छे तरीके से समझेंगे। अगर हम बात करें रिग्रेशन, क्लासिफिकेशन एंड क्लस्टरिंग की, तो हमारे पास तीन मेजर प्रॉब्लम्स हैं। प्रॉब्लम्स या आप टाइप्स ऑफ machine learning बोल सकते हैं, जिनमें रिग्रेशन के टास्क होते हैं, क्लासिफिकेशन के होते हैं और क्लस्टरिंग के होते हैं। एक और है जिसको हम आने वाले दिनों में पढ़ेंगे, dimensionality reduction. But for now हमारे पास ये तीन टास्क हैं, क्लासिफिकेशन, रिग्रेशन एंड क्लस्टरिंग। हम क्या करेंगे, इन दोनों में फ़र्क देख लेते हैं। तीनों में रिग्रेशन होती है सुपरवाइज लर्निंग, क्लासिफिकेशन भी सुपरवाइज लर्निंग है, क्लस्टरिंग अनसुपरवाइज लर्निंग है। रिग्रेशन के अंदर आउटपुट कॉन्टिन्यूस क्वांटिटी की होती है, यानी कि कॉन्टिन्यूस वेरिएबल होता है। क्लासिफिकेशन के अंदर आउटपुट होती है कैटेगोरिकल क्वांटिटी, और इसकी जो आउटपुट होती है assign data points into clusters, यानी कि ये गुच्छे बना देता है डेटा के, क्लस्टरिंग कर देता है, ठीक है। देन यहाँ पे मेन एम होता है रिग्रेशन के अंदर आप फोरकास्ट या प्रिडिक्ट करते हैं किसी भी चीज़ को, ठीक है। यहाँ पे मेन एम होता है to compute the category of the data. यहाँ पे मेन एम होता है to cluster the items having similar characteristics, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे स्टॉक मार्केट को प्रिडिक्ट करना रिग्रेशन का टास्क है। क्लासिफिकेशन में आएगा क्लासीफाई ईमेल्स एज स्पैम और नॉन स्पैम, या आप क्या करते हैं find all transaction which are fraudulent in nature, ठीक है। अल्गोरिथम के नाम देखें तो यहाँ पे लीनियर रिग्रेशन है, लॉजिस्टिक रिग्रेशन है और के मीन्स क्लस्टरिंग है। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि हमारे पास तीन किस्म की प्रॉब्लम्स होती हैं, रिग्रेशन, क्लासिफिकेशन एंड क्लस्टरिंग। और इन्हीं तीन किस्म की Machine Learning की प्रॉब्लम्स या क्वेश्चंस या Machine Learning की टाइप्स बेसिकली इन्हीं तीन किस्म के हम मैट्रिक्स को भी देखते हैं। आज हम सिर्फ दो किस्म के मैट्रिक्स देखेंगे, रिग्रेशन वाले और क्लासिफिकेशन वाले, ठीक है। पहले हम रिग्रेशन वाले मैट्रिक्स देखेंगे, उनको समझेंगे, उनकी निटीज एंड ग्रेटीज देखेंगे, प्रोज एंड कॉन्स देखेंगे, फिर हम चलेंगे क्लासिफिकेशन के मैट्रिक्स की तरफ, ठीक है जी।